Welcome TechVideo Guru, मैं आपका टीचर विकास आपके अपने चैनल में एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो चलिए स्टूडेंट, आज आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हम कवर करेंगे O Level एडमिशन को लेकर के। जो भी बच्चे O Level january 2025 में थ्योरी और प्रैक्टिकल का एग्जामिनेशन देना चाहते हैं उनके लिए कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप क्या प्रोसीजर होते हैं वो हम आपको बताएंगे। तो शुरू से लेकर आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि अब आपके पास जो है टाइम बिल्कुल बचा नहीं है। आपके पास जो लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन करने की वो 30 सितंबर यहाँ पे रखी गई है, ठीक है। तो ये डेट आपकी बढ़ेगी नहीं, क्योंकि ऑलरेडी आपको 3 से 4 मंथ का टाइम दिया गया है न्यू एडमिशन लेने के लिए। तो 30 सितंबर से पहले जाएं और ये सारे काम अपना कर लीजिए। मैं इस वीडियो में सिर्फ आपको इतना बताऊंगा O Level का फॉर्म कैसे भरना है, उसके क्या स्टेप प्रोसीजर हैं और आगे उसका रिजल्ट कब आता है, कब उसका फॉर्म आता है, कैसे आपको करना है, पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे, ठीक है। तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और ये WhatsApp नंबर आपको स्क्रीन पे दिया गया है 7007659485, इस पर आप ज्वाइन हो सकते हैं, जिससे कि आपको डेली बेसिस पे जो भी अपडेट दी जाती है वो मिल जाएगी। और टेलीग्राम ग्रुप यहाँ पे लिंक है, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं O Level को एडमिशन लेने के लिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए वेबसाइट कौन सी है। तो वेबसाइट नोट कर लीजिए, बच्चों को वेबसाइट ही नहीं पता होती है, वो रजिस्ट्रेशन करने के लिए ढूंढते हैं वेबसाइट। तो वेबसाइट देखिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। ये वेबसाइट आपको अपने ब्राउज़र में टाइप करनी है, ठीक है। थोड़ा सा इसको फॉन्ट में जाके इसको थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ, जिससे कि आपको क्लियर दिखाई दे। तो देखिए ये वेबसाइट है HTTPS, ऐसे आपको टाइप करना है student dot nielit dot G O V dot in. ये वेबसाइट आपको अपने पीसी लैपटॉप में टाइप करना है। मोबाइल पे ना फॉर्म भरा करें, मोबाइल पे दिक्कत होती है। पीसी लैपटॉप में चले भरें। अगर आपके पास पीसी लैपटॉप नहीं नहीं है तो आप साइबर कैफ़े जाएँ किसी, वहाँ से फिल करवा सकते हैं। और कोशिश करें कि आप खुद फिल करें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है। ये वेबसाइट पे आपको जाके अपना रजिस्ट्रेशन करना है। तो सबसे पहला स्टेप आपका क्या रहेगा, स्टेप वन देखिए यहाँ पे हमने लिख दिया है। स्टेप वन में आपको अप्लाई रजिस्ट्रेशन पे आपको जाना है, जिसमें कि आपको फाइव हंड्रेड रुपये फ़ीस पे करनी है, जो कि पाँच साल के लिए वैलिड होगी और वन टाइम पेमेंट है। आपको बार बार पेमेंट नहीं करनी है, सिर्फ आपको एक बार पाँच सौ रुपये फ़ीस पेमेंट करनी है। ये आपकी पाँच साल तक वैलिड रहेगी। तो पहला स्टेप फॉलो करने के लिए आपको कहाँ पर जाना पड़ेगा, चलिए देख लेते हैं। हम गए वेबसाइट, हमने ब्राउज़र पर टाइप किया student dot nielit dot G O V dot in, ठीक है। और यहाँ पे इस प्रकार का होम पेज आएगा, इसको आप क्लोज़ कर दीजिएगा। नीचे आइएगा, नीचे आएगा, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन की डेट दिखाई देगी। लास्ट डेट ऑफ सबमिशन देखिए 30 सितंबर 2024 यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। और लास्ट डेट ऑफ इंस्टीट्यूट से भी अगर आप करते हैं तो भी 30 सितंबर है। अब ये आपको एक डाउट रहती है कि सर डायरेक्ट करें कि इंस्टीट्यूट से करें, तो हम आपको हिदायत देंगे कि आप डायरेक्ट करें, क्योंकि डायरेक्ट में आपका जो है पाँच से छः हज़ार में कंप्लीट हो जाता है। और ये इंस्टीट्यूट से करते हैं तो आपका पंद्रह से बीस हज़ार रुपये वहाँ पे फ़ीस आपकी लगती है, जो कि ट्यूशन फीस होती है, क्लासेस फीस होती हैं। डिफरेंस क्या है दोनों में? कोई डिफरेंस नहीं, बस वहाँ पे आपको लाइव क्लासेस, ऑफलाइन क्लासेस मिल सकती हैं। अगर आप डायरेक्ट करते हैं तो आपको घर बैठे हमारे चैनल के माध्यम से जो भी आपके लिए कोर्स बनाया गया वहाँ उस कोर्स को परचेज़ करके भी तैयारी कर सकते हैं। तो दोनों ही सेम है। अगर आप घर बैठे तैयारी करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट के साथ जाएँ, अगर आप इंस्टीट्यूट से पैसा वेस्ट करना चाहते हैं तो आप वहाँ से जा सकते हैं। अगर अगर आपको कंटेंट अच्छा नहीं मिलता है, इंस्टीट्यूट में पढ़ाई नहीं होती है, तो फिर वहाँ पे आपका पैसा वेस्ट ही होगा। इसलिए आप डायरेक्ट फॉर्म भरें, ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन है। तो अप्लाई रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको कहाँ जाना है, अप्लाई ऑनलाइन वाला लिंक यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है। कुछ भी सोचना नहीं है। हाँ, क्वालिफिकेशन आप जरूर ध्यान रख लीजिएगा, कम से कम आप बारहवीं पास हो, ठीक है, इतना तो आपको ध्यान में रखना है, बारहवीं पास आपका होना ज़रूरी है और 19 प्लस एज आपकी होनी चाहिए, ठीक है। O Level पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे आ जाइएगा। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन आपको दिए गए हैं, इंस्ट्रक्शन आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिए, अगर आपको इंग्लिश समझ में आती है तो अच्छी बात है, वरना हम आपको तो पूरा गाइड अभी कर ही रहे हैं। तो देखिए O Level की जो क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पे मेंशन की गई है, ठीक है, उसको भी आपको दिखा देते हैं। तो देखिए जो बच्चे इंस्टीट्यूट से O Level करना चाहते हैं उनके लिए बारहवीं पास होना ज़रूरी है, और कोई डिप्लोमा अगर आपके पास है, जैसे कि आपका पॉलिटेक्निक हो सकता है, ठीक है, या फिर वन ईयर का ड्यूरेशन अगर आपके पास है वो आपका डिप्लोमा लग जाएगा, या आपने हाई स्कूल पास किया हुआ है और आईटीआई का सर्टिफिकेट एक साल का, या फिर हाई स्कूल पास किया है और आपने खाली ओ लेवल्स करना चाहते हैं किसी इंस्टीट्यूट से तो भी आप इसमें कर सकते हैं, ऑप्शन इसमें अवेलेबल है, ठीक है। अगर आप डायरेक्ट करना चाहते हैं तो डायरेक्ट के केस में आपका बारहवीं पास होना चाहिए, एनी डिप्लोमा गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज से मिनिमम वन ईयर का आफ्टर टेंथ, ठीक है, और आईटीआई सर्टिफिकेट वन ईयर का हो तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप दसवीं follow in each case by one year experience, ठीक है, अब ये जितने भी केस हैं हाई स्कूल ये सारे इनमें कम से कम वन ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, या फिर आप एन सी बी टी आपने किया हुआ है डेटा प्रोसेसिंग से, या फिर आपने आई टी आई कोपा से किया हुआ है, या फिर एनी ग्रेजुएशन है तो आपका कोई भी इसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं लगता है, ठीक है। O level without any experience, अगर आप आफ्टर ग्रेजुएशन O Level करते हैं डायरेक्ट तो आपका कोई एक्सपीरियंस नहीं लगता है। After twelve, after tenth, after I T I, after diploma, after N C B T, I T I के बाद आप करते हैं तो वन ईयर का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको देना पड़ता है। लेकिन उसमें भी ए, आपकी जो रूल्स हैं, अगर 18 के बिलो हैं अगर आपकी एज तो आपको दिखाना पड़ेगा, अगर 19 प्लस हैं तो आप वन फिल करके वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं अगर आपने आईटी वगैरह से किया हुआ है, ठीक है। इतना आपको पता चल गया एलिजिबिलिटी क्या है। अभी भी डाउट है तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा। अब इस टिक पे, इस, इस ऑप्शन पे आपको टिक करना है और एग्री एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप यहाँ पे आ जाएंगे आपको देखिए ऑप्शन मिलेगा सबसे पहले यहाँ पे 1.1, ठीक है, ये आपका रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन फॉर्म है, ये फॉर्म आपको फिल करना है। ये फॉर्म आप जैसे फिल कर देंगे आपका ये फॉर्म नाइलेट दिल्ली ऑफिस चला जाएगा, ठीक है। आपको इस फॉर्म को फिलअप करने के बाद इसका प्रिंट आउट निकाल के अपने पास रखना है। इसको कोई भी डॉक्यूमेंट नाइलेट को आपको सबमिट नहीं करने होते हैं, सेंड नहीं करने होते हैं, ठीक है।
तो सबसे पहला ऑप्शन है कि आपने पहले किया हुआ नहीं किया हो तो नो पे टिक कर दीजिएगा। डायरेक्ट वाला ऑप्शन पर टिक रहने दीजिएगा। जनवरी 2025 का ऑप्शन देखिए आ रहा है, फ़ीस यहाँ पे शो हो रही है पाँच सौ रुपये, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया। यहाँ पे आपको मिस्टर हैं, अगर आप शादीशुदा भी हैं तो मिस्टर पे ही सेलेक्ट करिएगा। अगर आप फीमेल हैं तो मिसेस जो यहाँ पे ऑप्शन दिया एमएस का, यही होगा। अगर आप शादी शादीशुदा हैं तब भी आपका यही ऑप्शन सेलेक्ट होगा, क्योंकि बच्चे पूछते हैं, ठीक है। तो मेल के केस में यहाँ पे अपना नाम फिल कर दीजिएगा, अपने केयर टेकर जो भी आपके पेरेंट्स हैं, अगर आपके पेरेंट नहीं है तो गार्जियन का ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है, उसका एफिडेविट यहाँ से आपको डाउनलोड करके उसका फिलअप करके इसमें अपलोड करना है, ठीक है। अभी फ़िलहाल हम पेरेंट्स वाले ऑप्शन पे ले रखे हैं। फादर नेम फिल करिएगा यहाँ पे, मदर नेम फिल करिएगा कैपिटल लेटर में सारा जो आपके हाई स्कूल सर्टिफिकेशन में लिखा हो। अगर आपका गलत है तो फॉर्म ना भरे, पहले उसको करेक्शन कराएं फिर इसको भरें, क्योंकि अगर आप गलत, अगर आपका हाई स्कूल में ही गलत है और आप यहाँ पे वही गलत डिटेल फिल कर देते हैं और आप सोचते हैं कि हम सर्टिफिकेट बनने के बाद अपना जो चेंज करा लेंगे तो उसका कोई बेनिफिट नहीं होगा, ठीक है, बहुत दिक्कत आपको होगी आगे। फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करिएगा, अगर आप सिंगल है तो सिंगल पर सिलेक्ट कर दीजिएगा, आपकी जो भी कैटेगरी है उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप फिजिकल कैंडिडेट हैं तो यस करिएगा, नहीं है तो नो कर दीजिएगा, ठीक है। अपना रिलीजन जो भी है वो आप इसमें सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे फ़ोन नंबर आपका कॉलम नहीं फिल करना है, मोबाइल नंबर फिल कर दीजिएगा, ईमेल एड्रेस, ये दो कॉलम मैंडेटरी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसी पे आपका पासवर्ड फॉरवर्ड होके आता है, ओटीपी आता है, इसी पे सब कुछ आता है, तो ये आपका चालू होना चाहिए, बंद नहीं होना चाहिए, और ये आपका अपना पर्सनल भी होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे अपना परमानेंट एड्रेस डाल दीजिए, जहाँ पे आप रह, आपका परमानेंट एड्रेस है, और जहाँ पे आप रहते हैं अभी वो यहाँ पे करस्पॉन्डेंस एड्रेस डाल दीजिए। अगर सेम है तो इस पर टिक कर दीजिएगा, दोनों सेम यहाँ पे फिल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आ जाइए हाईएस्ट क्वालिफिकेशन का देखिए ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको सेलेक्ट करना है। तो आपने हाई स्कूल किया है और आईटीआई किया हुआ है, आपने इंटरमीडिएट नहीं किया, तो आप पहला ऑप्शन सेलेक्ट करिएगा और यहाँ पे एक्सपीरियंस में वन फिल कर दीजिएगा, ठीक है। अगर आपने ट्वेल्थ पास किया है, ग्रेजुएशन नहीं किया, तो ट्वेल्थ वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर दीजिएगा और वन यहाँ पे फिल कर दीजिएगा एक्सपीरियंस में, और यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग जो भी आपने किया वो फिल कर दीजिएगा, जैसे कि ये। अगर आपने एनसीबीटी किया है, आईटीआई कोपा का जो होता है कोपा किया है, डीपी या सीएस किया है, तो उस पर सेलेक्ट कर दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए कोई भी एक्सपीरियंस का ऑप्शन नहीं आ रहा है, ठीक है, एक्सपीरियंस का ऑप्शन हट जाएगा क्योंकि ये जो कोर्स है वो आईटी कोर्स है। ग्रेजुएशन आपने किया है तब भी यहाँ पे एक्सपीरियंस आपको नहीं शो होगा, आपको वन फिल करके आगे बढ़ जाना है। और पॉलिटेक्निक डिप्लोमा किया हुआ है तो भी आपका देखिए कोई दिक्कत नहीं। सिर्फ और सिर्फ हाई स्कूल और आईटीआई के केस में, टेन प्लस आईटीआई केस में आपको मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस शो करना है। अब यहाँ पे आईटीआई, ग्रेजुएशन और डिप्लोमा केस में एक्सपीरियंस शो नहीं करना है, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे अपना आधार नंबर फिल कर दीजिएगा, यहाँ पे सेलेक्ट करके अपनी फ़ोटो जेपीजी फॉर्मेट में पचास के बी की होनी चाहिए। क्रॉप करने के लिए आप कोई भी सॉफ्टवेयर का फ़ोटोशॉप का यूज़ कर सकते हैं या ऑनलाइन बहुत सारे टूल्स हैं, आप वहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे अपना लेफ़्ट थंब इम्प्रेशन आपको अपलोड कर देना है। उसके बाद 7.5 में आ जाता है आपका विजिबिलिटी मार्क, आपके हाथ में बॉडी में कहीं भी तिल हो, जले का निशान हो, कटे का निशान हो या फ्रैक्चर हो, कुछ भी जो परमानेंटली आपके बॉडी पे है जो आपका आइडेंटिफाई कर सके वो यहाँ पे फिल कर देना है। इंग्लिश में आप लिख दीजिएगा, ठीक है, सिंपल सा। उसके बाद ये कैप्चा कोड यहाँ पे दिया गया एट थ्री फोर वन टू, इसको फिल कर दीजिएगा और इस पर डिक्लेरेशन पर टिक करिएगा और सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके पास क्या ऑप्शन होगा, ये आपका जो पहला स्टेप है वो क्लियर हो जाएगा। पाँच सौ रुपये की आपको पेमेंट कर देनी है, पेमेंट का ऑप्शन आएगा, यूपीआई से आपको पेमेंट कर देनी है या फिर इंटरनेट बैंकिंग या फिर डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आपको वेट करना है, ठीक है। पेमेंट करने के बाद स्टेप टू में आ जाएंगे। स्टेप टू में हम आके क्या करेंगे, वेट करेंगे। दस से तीस दिन में आपको क्या होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि इस प्रकार से होता है, दो दो चार दो छः एक सात, सात अक्षर का आपका देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर नालेट आपको प्रोवाइड कराता है, ठीक है। तो ये आपको कब मिलेगा, यहाँ पे देखिए मैंने मेंशन कर दिया, दस से बीस, दस से तीस दिन में आपको ये मिल जाता है। कहाँ पे आता है ये आपके, ये आपके ईमेल पे आ जाएगा, जो आप ईमेल आईडी फिल करेंगे, या फिर आपके मोबाइल नंबर पे आपको शो करेगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको वेट करना होता है। ये फॉर्म फिलअप करने के बाद, पेमेंट करने के बाद आपको जो है वो 10 से 30 दिन वेट करना है। आपके पास एप्लीकेशन नंबर जो है, एप्लीकेशन नंबर इस फॉर्म के भरने के बाद एक एप्लीकेशन नंबर भी आता है, उसको आपको अपना संभाल के रखना है, इस फॉर्म को प्रिंट करके रखना है। तो दो नंबर आपके मिलते हैं, एक एप्लीकेशन नंबर, ठीक है। एप्लीकेशन नंबर उसलिए होता है जैसे कि मान लीजिए आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, ठीक है, या फिर आप अपना पेमेंट का ऑप्शन आपके में नहीं आ रहा है तो आपको दोबारा से पेमेंट करनी है तो एप्लीकेशन नंबर वहाँ पे यूज़ होगा। कोई चीज़ आपको डिटेल चेक करनी है अपने फॉर्म के बिना लॉगिन किए तो एप्लीकेशन नंबर यूज़ होगा। लेकिन अगर आपको अपनी प्रोफाइल में लॉगिन करना है, पेपर लॉग करना है, एग्जाम लॉग करना है, अपना रिजल्ट देखना है, PROJECT SUBMIT करना है, उसके लिए रजिस्ट्रेशन नंबर की ज़रूरत पड़ती है, जो कि आपका यूज़र आईडी होता है। क्या होता है, यूज़र आईडी। तो ये आपको दस से तीस दिन में एडमिशन लेने के बाद मिल जाता है, ठीक है। दूसरा स्टेप में आपको क्या होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा दस से तीस दिन में। जब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया, अब आपको क्या करना है, इसी पे, इसी वेबसाइट पे जाना है और इसको रिफ्रेश करना है और आपका फिर से वही होम पेज आ जाएगा। अब वहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, कोई डॉक्यूमेंट नालेट को नहीं भेजना है, ठीक है। अब यहाँ पे जब आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा, उसके बाद देखिए यहाँ पे ऑप्शन होता है न्यू यूज़र रजिस्टर कैंडिडेट, जो कि आपका पासवर्ड आपको क्रिएट करने में मदद करता है। तो इस पर आपको टिक करना है। एक बार में नहीं ओपन होता है ये, तो दूसरी बार में आपको जा करना है। ऐसा नहीं कि वेबसाइट काम नहीं कर रही, दोबारा करिएगा ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सबसे पहले आपका जो भी कोर्स है उसको सेलेक्ट करना। हमारा O Level है तो आपने O Level कर लिया, a level है तो a level कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, जो भी आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा फाइव हंड्रेड रुपये पेमेंट करने के बाद दस से तीस दिन में, वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ फिल कर दिया एक।
अपना नेम यहाँ फिल कर दीजिएगा और अपनी date of birth. Date of birth का फॉर्मेट अगर आपको नहीं पता, देखिए ये फॉर्मेट दिया गया है, इस प्रकार से फिल होता है। जैसे कि मान लीजिए आपकी डेट ऑफ बर्थ है दो मई, एम ए वाई आपको लिखना है यहाँ पे इस प्रकार से, पहला अक्षर कैपिटल रहेगा, बाकी स्मॉल रहेंगे, डैश उन्नीस सौ पंचानवे, इस प्रकार से आपको फिल कर देना है। अगर ये फॉर्मेट आप नहीं फिल कर पाते हैं तो यहाँ से जाके आप डेट पिक कर सकते हैं, इस पर डबल क्लिक करिएगा और इधर आइएगा तो आपका सन उन्नीस सौ वाले डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, ठीक है। यहाँ से आप पिक कर लीजिएगा, इसे कोई भी फिल कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कैप्चा कोड फिल करिएगा और नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। नेक्स्ट पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपसे पूछा जाएगा सिक्योरिटी क्वेश्चन, या पहले आपसे पासवर्ड बनाने को बोलेगा। तो पासवर्ड आपको बनाने के लिए कैसे करना है, जैसे कि हमने एग्जांपल तौर पे Vikas one two three eight the rate आपने यहाँ पे एग्जांपल बना दिया, यानी कि पहला अक्षर कोई भी इसमें से एक लेटर आपका कैपिटल होना चाहिए, एक आपका जो है सिंबल होना चाहिए जो कि स्पेशल करेक्टर हो जाते हैं, और एक आपका नंबर होना चाहिए। तो इस प्रकार से आपका फॉर्मेट चलता है, ठीक है। और आपका करेक्टर तो होने चाहिए, तो करेक्टर भी ऐड कर लीजिए, ठीक है। कैपिटल, करेक्टर, नंबर और सिंबल या या स्पेशल करेक्टर आप कह सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको कोई पासवर्ड क्रिएट कर देना है एग्जाम्पल के तौर पे। तो पासवर्ड आपने क्रिएट कर लिया यहाँ पे, ठीक है। यहाँ से आपने नेक्स्ट करके पासवर्ड क्रिएट कर लिया और फिर वहाँ पे पासवर्ड फॉरगेट करने के लिए आपसे सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। जब सिक्योरिटी क्वेश्चन का काम क्या होता है, मान लीजिए आप पासवर्ड भूल गए हैं या वेबसाइट में कोई NIELIT की तरफ से चेंजमेंट किया गया तो आपका पासवर्ड क्या होता है, वो एक्सपायर हो जाता है। <clears throat> या आप बहुत दिन से लॉगिन नहीं करते तो भी आपका पासवर्ड एक्सपायर हो जाता है। उस केस में आपको न्यू पासवर्ड क्रिएट करना होता है। तो न्यू पासवर्ड को क्रिएट करने के लिए या पासवर्ड को फॉरवर्ड करने के लिए सिक्योरिटी क्वेश्चन और आंसर की जरूरत पड़ती है। तो उसमें आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि आपका फेवरेट पेट नेम क्या है, ठीक है, आपके टीचर का नाम क्या है, या फेवरेट फूड क्या है, या आपका निक नेम क्या है। तो इस प्रकार से कोई भी एक क्वेश्चन सेलेक्ट करके उसका आंसर आप लिख दीजिएगा और उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या कॉपी में या अपने पीसी में कहीं पे उसको सेव कर लीजिएगा कि आपने कौन सा क्वेश्चन सेलेक्ट किया था, उसका आंसर क्या था और आपने कैसे लिखा था, कैपिटल लेटर में लिखा था, स्मॉल लेटर में, ये हूबहू आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या मोबाइल में सेव करके रख लीजिएगा, ये आपका लाइफ टाइम आपको हेल्प करेगा, ठीक है। बस इतना ही आपको प्रोसीजर करना, फिर आप रिफ्रेश करके बैक आ जाइएगा यहाँ से, ठीक है। यहाँ से आप पासवर्ड क्रिएट हो गया, बैक आ जाएगा। तो पासवर्ड क्रिएट करने का भी ऑप्शन आपका क्रिएट हो गया, ये तीसरे स्टेप में आपका काम होगा, ठीक है। इतना आपने काम कर लिया। अब आपको क्या करना है, चौथे स्टेप में एग्जाम लॉग, थ्योरी और प्रैक्टिकल का लॉग, जो कि जनवरी 2025 बैच के लिए होगा। ये आपका कब स्टार्ट होगा, अभी नहीं होगा, 30 सितंबर तक तो आपकी ये लास्ट डेट है। 30 सितंबर तक में आपको ये सारे प्रोसीजर करने हैं, ठीक है। 30 सितंबर क्या ये आपका अक्टूबर हो जाएगा। मान लीजिए किसी ने 30 सितंबर को एडमिशन लिया तो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर आने में अक्टूबर आ जाएगा और फिर वो पासवर्ड क्रिएट करते करते थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है।
तो चौथा जो प्रोसीजर है वो आपका स्टार्ट होगा अक्टूबर लास्ट में या फिर नवंबर में आपका एग्जाम लॉक का पोर्टल ओपन किया जाएगा। तो जो भी बच्चे ये फॉर्म भरेंगे वो उनको वेट करना है, आपको अपनी तैयारी करना स्टार्ट कर देना है। तैयारी करने के लिए मैंने आपको नंबर दे दिया है, आप इस नंबर पे WhatsApp करके जो भी कोर्स है उसकी जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका अक्टूबर और नवंबर में आपका एग्जाम लॉक किया जाएगा। एग्जाम लॉक करने का प्रोसीजर जब आपका एग्जाम लॉक होगा तो बता दिया जाएगा। सिंपल सा प्रोसीजर है, आपको जब जो भी यूज़र नेम आप यहाँ पे जाना है, कैंडिडेट का ऑप्शन सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपका यूज़र आईडी जो रजिस्ट्रेशन नंबर मिला, जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था यहाँ से वो फिल करना है और कैपिटल डाल के लॉग इन करना है, ठीक है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन आएगा कब, अक्टूबर और नवंबर में लॉक किया जाएगा। ये हो गया चौथा स्टेप। पांचवा स्टेप क्या होगा, अब आपको कुछ नहीं करना है, आपने एग्जाम लॉक कर दिया। एग्जाम लॉक की जो पेमेंट होती है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो आपके इसमें चार मॉड्यूल होते हैं, M one, M two, M three और एम फोर। इसके लिए हम एक सिलेबस वाली वीडियो बनाएंगे तो आप उसको देख लीजिएगा। इनकी जो फीस होती है पर एक मॉड्यूल की वो आपकी वन थाउजेंड होती है, ठीक है। तो चार पेपर हो गए आपके, चार हज़ार फीस हो गई, प्लस हंड्रेड रुपये प्रोसेसिंग फ़ीस लगेगी, तो आपका इकतालीस सौ रुपये टोटल इसका लगता है एक बार में चारों पेपर लॉक करने का, जो कि अक्टूबर नवंबर में आपका लॉक होगा, ठीक है। पेपर लॉक आपने कर दिया, उसके बाद आपका क्या है, एडमिट कार्ड आता है। सीधे सीधे आपका एडमिट कार्ड आएगा before seven days of exam, सात दिन पहले आपके एग्जाम के आएगा। तो एग्जाम आपके कब होंगे मैंने आपको बता दिया, जनवरी में होंगे और एक होंगे आपके फरवरी में हो सकते हैं। यानी कि जनवरी में आपके हो सकता है प्रैक्टिकल के हो जाएँ या फिर फरवरी में प्रैक्टिकल हो जाए, ये नॉलेज डिसाइड करेगा, या फिर जनवरी में आपका पहले थ्योरी हो जाए और बाद में आपका प्रैक्टिकल हो जाए, या फिर आपका पहले प्रैक्टिकल हो जाए और थ्योरी आपका फरवरी में हो जाए। तो ये नॉलेज डिसाइड करेगा जिसकी डेट आपकी कब पब्लिश होगी। दिसंबर में आपको जो है एग्जाम डेट या नवंबर के लास्ट में आपको एग्जाम डेट देखने को मिल जाएगी, ठीक है। आपने एग्जाम डेट देख ली, आपका एडमिट कार्ड आ गया, आप एग्जाम भी दे आए। अब आपका क्या बचता है इसमें, सिर्फ और सिर्फ बचता है रिजल्ट। तो रिजल्ट आपका कब आएगा, जनवरी 2025 का। मैं पूरा एग्जाम कैलेंडर आपको बता दिया हूँ, ये कोई आपको बताया नहीं होगा अभी तक। तो इसका जो रिजल्ट आएगा, जब आप जनवरी मार्च में, जनवरी और फरवरी में एग्जाम देंगे तो वो मार्च लास्ट या अप्रैल तक आपका जो रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, हालांकि अप्रैल में ही देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये पूरा जनवरी 2025 एग्जामिनेशन का एग्जाम कैलेंडर मैंने आपके सामने बता दिया विद प्रोसीजर के साथ। तो अब जाइए फटाफट अपना एडमिशन लीजिए, तीस दिन आपके पास बचे हुए हैं। आज आपका दो सितंबर ऑलरेडी हो चुका है, तो अट्ठाईस दिन का टाइम है, फटाफट जाइए अपना एडमिशन लीजिए। और O Level करने के बहुत सारे बेनिफिट हैं जो कि आप गवर्नमेंट जॉब में काफ़ी हेल्पफुल है, ठीक है। प्राइवेट सेक्टर में अब आपका काफ़ी हेल्पफुल है। और अगर आप सेल्फ कुछ अपना इंस्टीट्यूट खोलना चाहते हैं, कंप्यूटर क्लासेस चलाना चाहते हैं, तो उसमें भी आपका ये हेल्पफुल है। तो बेनिफिट है आपका, बिल्कुल आप इसको करें क्योंकि एडवांस कोर्स है और आपका फ्यूचर इसमें ब्राइट है, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। आशा करते हैं मैंने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी होगी। अभी भी कोई डाउट हो नीचे कमेंट करिएगा और इस नंबर पे WhatsApp करके आप कोर्स संबंधित O Level का कंप्लीट कोर्स हमारे पास अवेलेबल है, एम सी क्यूज़ क्लासेस, ठीक है, और आपकी प्रैक्टिकल के नोट्स और आपके थ्योरी के नोट्स, जितना भी आपका सिलेबस है कंप्लीट सिलेबस अवेलेबल है O Level, A Level और बी लेवल का, ठीक है। आपको सारी जानकारी WhatsApp पे मिल जाएगी। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।